करोना के चर्टे चुनाव आयोग ने दो माई को मतगार्णा के दिन सभी विज़ जुलोसों पर लगाया प्रतिबंद अक्सिजन सौर्टेस को लेकर के अक्सिजन टेंकरों की धुलाई को वाई सोना ने जोकी ताकत दुबई से लाया गए छे ट्रायोजनिक टेंकर देश में टीका करण के 101 दिन पूरे 14 दसमरों पांच करोड को दी गई डोज कोरोना के पीक को लेकर विज्ञानिकों का बड़ा दावार रुजाना साड़े चाल लाख तक आएंगे कोविड-19 के केस रेलवे ने अब तक 302 टन अक्सिजन की डुलाई की पांच टैंकर अक्सिजन लेकर हवाई मार्क से पहुंचे तेलंगाना भारत में कोविड से मुकाबले के लिए 135 करोड रुपए देका गुगल पिचाई और नडेला भारत की मदद के लिए आए आगे देश के कई हिस्सों में 30 सप्रायल तक आंधी बारिस और बरबारी का अलट अंडरवर्ड डॉन छोटा राजन को एमस में कराया गया भरती कुछ दिन पहले कोविड रिपोर्ट आई थी पोच्टिव करोना के नाम पर स्क्रीन सेरिंग एप्स के जरिये हो रही ठगी एकाउंट पो रहे खाली लखनों के मलियाबाद समेथ यूपी के 13 आम बिल्ट में लगेगी फूर्ट प्रोसेसिंग यूनिट करोबार में होगी बढ़ोत्री भाई के कतल के आरोप में कन्नाड एक्ट्रेस सनाया काटवे गिरकतार सड़क पर टुकुडों में मिला था सब बराइच में दो बसों की भिड़त में तीन यात्रियों की मौत आधा दरजन खायलों में दो गंभीर सीम ने जयताया दुख आक्सीजन की कमी पर अखलेस यादाव का बड़ा हमला बोले सरेयाम जुट बोल लई है बीजेबी सरकार बारा बंके में पतिवा भाई चुनाव की ड्यूटी में फसे तो संक्रमित मां को बाईक पर लाज का बेटी पहुची अस्पतार लखनाव में कोविड रोगियों से अधिक मोली वसुलने पर नियू सहारा हॉस्पिटल हुआ सील यूपी पंचाज चुनाव में विदाई से फूर्म नई नवेली दुलहन न किया मद्दान तो किसी ने अंतिम संसकार के बाद डालावो मिर्जापुर और राजमगर को मिला प्राणड वाईव बोकारों से 15,000 लिटर एमेलो लेकर वारा नसी पहुची टेन गोरगपुर में न डॉक्टर मिला न अक्सीजन सड़क पर घुटगुट कर तोड़ दिया दम यूपी में कोरोना न विगाड़े हालाद मेरट में आक्सीजन की कमी से अस्पतालों में दम तोड़ते न जराये मरीज यूपी के बागपत में वयोवरध निसाने बाद दादी चंद्रो तोमर हुई कोरोना पोच्टू अस्पताल में हुई भरती आक्सिजन की कमी से आगरा के होस्पिटल में तीन मरीजों की मौत पांच ने रात में तोड़ा थदम कानपुर में आक्सिजन सिलेंडर मोहिया करा रहा ब्यापारी कोविट सेवा ग्रूप तीन दिन में ही जुड़े साइक्टो लोग बरेली में कोरोना से जंग के लिए बरेली काइंट विधायक ने दी पूरी विधायक ने दी आमला विधायक ने दीए एक करोड रोपाई कोरोना वारेस की जंग से हारे मसूर फिल्म निर्माता रामू 52 साल के उमर में हुआ निधन पूर पियम अटल ब्यारी बाचपेई की बतीजी करोणा सुकला का 36 कड में कोरोणा से हुआ नितर आज होगा अंतिम संस्का कोरोणा के खिलाब जंग में उतरेंगे सेना के रिटायर मिटकल कर्मी जनरल विपिर रावत ने पियम मोधी को दिजान का दिए पांचजार कलर्ग पदों की भरतीस अधिसूचनाज बारती स्टेट बैंक ने की जारी आज से कर सकते हैं आवेदन सीमा सडक संक्ठन ने पदों की संख्या बढ़ा कर 627 की आवेदन की आखरी तारीक भी बढ़ी लगतार दूसरे दिन बढ़त के साथ खुला वाजार सुरुवाती कारोबार में तेजी का हुआ दो बैंको के विले से कई खाता दार्खों को हो रही हैं असुविधाएं टिंसनर सबसे ज़्यादा परिशार फरीद कूर्ट मेटकर कॉलेज पहुंचे ऑक्सीजन टेंकर को लेकर हुआ विवाज सरकार ने आधी रात को अमरस्तर पहुंचाया टेंकर बियार में भी वीकेंड लॉक्टाउन की हो सकती है सम्भावना सियम निती साच ले सकते हैं फैसला बियार के पट्ड़ा में आक्सीजन संकट बरकरार हर तीन से चार घंटे पर मच रही है अफरात अफरीक बियार के मुझफरपुर में कोरोना से दस और लोगों की हुई मौत 535 नए संक्रमित मरीज मिले मुझफरपुर समेट आठ इस्टेशनों पर 50 रुपे में मिलेगा प्रेट फार्म टिकट बियार के पूड़िया में ग्रामिरो द्वारा सड़कों पर सुखाया जा रहा है मक्का दुरगटना की बनी रहती है आसंका बियार के दरवंगा में तीन दिन के लॉकडाउन के बाद बाजारों में उम्री भी सारीरिक दूरी नियम का नहीं हो रहा पालन बियार के गुपाल गंच सदर अस्पताल में एक एक कर थम गई ग्यारा मरीजों की सांसे दिल्ली और हरियाणा के किस्तानों के लिए राहती खबार परालिक जनाने पार नहीं होगी जेल दिल्ली को अक्सीजन मुया कराएगा उडिसा सीम पतनाएक के प्रतिकेजरी वाल ने जताया अभार ओडिसा में पिपिल उप्चुनाओ में कांग्रेस के प्रत्यासी अजीत मंगराज की करोना से हुई मौत रद्ध हो सकता है उप्चुनाओ केरल के पत्रकार सिद्धी कपन की दाखिल की जाए मेडिकल रिपोर्ट सुप्रीम कोड कल करेगा सुनवाई बारत में आज सुबा तक रेल्वे द्वारा 450 टन अक्सिजन पहुँचाई गई यूप्चाज चुनाओ को लेकर हिंसक गटनाओ के बीच तीसरे चरण में 73 दस्मरों पाथ फिश्टी हुआ मद्दार रिसर्च के मताविक मोवाई की लट्से कमजोर हो रही है बच्चों की आदास प्रयागराज में संक्रमितोवा व्युजवानों की मदद कार बनी प्रयागराज में रेखा की रसोई दर्जनों परिवारों को खाना मराकित दे रही चीनी कंपणी ने भारत में लॉंच किये नए एलक्टरिक स्कूटर बिना ड्राइविंग लाइसेंस के सिंगल चार्च में चलते हैं 80 किलो मीटर माज 11 लाग की गाड़ी को रिपेर कराने के लिए डीलर ने मागी 21 लाग रुपए इंटरनेट पर चर्चा का विषय मेना निसान मेगनेटिक एक्सिडन्ट पुंड़ाई लेकर आ रही है नई माइक्रो एस्यूवी एक सबन माज 4 लाग से सुरू हो सकती है कीमत 12 से उडानों पर आस्ट्रेलिया ने लगाई रोक 15 माई तक के लिए हवाई यातायात पर लगी रोक